तो दोस्तों, आज अगस्त की 10 तारीख है और जैसे कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आपके साथ शेयर किया था कि मैं एक हॉबी गार्डनर हूँ। सभी तरह के डिफरेंट डिफरेंट प्लांट्स को कलेक्ट करना, उनको गमलों में ग्रो करना मेरी हॉबी है। क्योंकि मेरे पास गमलों में ही जगह रहती है, मेरे पास ज़मीन में जगह नहीं रहती, इसलिए कुछ एक ऐसे प्लांट्स को मैं अवॉइड करता हूँ जो कि पौधे गमलों में आसानी से ग्रो नहीं करते, या फिर ऐसे कुछ फ्रूटिंग प्लांट्स जिनका गमलों में बहुत ज़्यादा कोई बेनिफिट नहीं मिलता, उन प्लांट्स को मैं ग्रो नहीं करता। दूसरे ऐसे सभी पौधे जो मेरे एरिया के क्लाइमेट को सूट नहीं करते, या कह सकता हूँ कि ऐसे सभी पौधे जो टेम्परेचर फ्लक्चुएशन को टॉलरेट नहीं कर पाते, तो ऐसे सभी पौधों को भी मैं ग्रो करना अवॉइड करता हूँ। मोस्टली मैं वही प्लांट्स प्रेफर करता हूँ जो हार्डी रहते हैं, इजी टू ग्रो रहते हैं और जिनका मुझे रिजल्ट बहुत अच्छा और कम समय में मिलता है। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ मेरे गार्डन के कुछ पांच ऐसे पौधे शेयर करने वाला हूं जिनमें ज़िंदगी बदल देने की शक्ति रहती है। कुछ ऐसे पांच मेडिसिनल प्लांट शेयर करने वाला हूं जो बहुत ज़्यादा बेनिफिट देते हैं। आप अपने गार्डन में ग्रो कीजिएगा, आपको उनका जो रिजल्ट है वो बहुत ही अच्छा मिलेगा। डे टू डे लाइफ में उनको यूज़ करने से, उनकी लीव्स को, उनकी स्टेम्स को यूज़ करने से आप बिल्कुल हेल्दी रहने लगेंगे और बिल्कुल स्ट्रेस फ्री रहने लगेंगे। सबसे पहला जो आपके साथ ये प्लांट शेयर कर रहा हूँ दोस्तों, ये मेरा कड़ी पत्ता या मीठा नीम का पौधा है। ये जो आप पौधा देख रहे हैं मेरे पास 10 इंच के गमले में लगा हुआ प्लांट है और दो साल या तीन साल पुराना प्लांट कह सकता हूँ। तीन साल में इसकी जो ग्रोथ है बहुत अच्छे से निकल कर आई है। बहुत हेल्दी ये प्लांट है। इसके ऊपर मैंने कंप्लीट जो वीडियो है वो शेयर भी की थी। और इसी का ये देखिए, ये मेरा दूसरा प्लांट है जिसको मैंने कुछ छः महीने पहले ग्रो किया था और आपके साथ इसकी भी वीडियो शेयर की थी कि किस तरह से इस प्लांट को रिपॉट करना है, फिर किस तरह से इसकी कटिंग करनी है ताकि ये मल्टीपल शूट्स को ग्रो करे। यहाँ से देखिए, इसकी कटिंग करने पर कुछ ही दिन के अंदर इसने जो अपनी मल्टीपल शूट्स हैं वो ग्रो किए हैं। कड़ी पत्ता एक बहुत ही खास मेडिसिनल प्लांट है और बहुत इजी टू ग्रो भी रहता है। गमले में इजीली आप इसको ग्रो कर सकते हैं। डे टू डे लाइफ में आप इसकी पत्तियों का सेवन कीजिए, इनको खाइए। रोज़ाना इसकी तीन से चार पत्तियां आप खा लीजिए, ऐसे ही चबा लीजिए, तो आप नोटिस करेंगे आपको डाइजेशन की प्रॉब्लम, फीवर की प्रॉब्लम या फिर कह सकता हूँ शुगर या बीपी, इस तरह की जो भी कोई प्रॉब्लम रहती है वो धीरे धीरे कम होने लगेगी या ख़त्म होने लगेगी। तो अगर अभी तक आपने इस पौधे को अपने गार्डन में ग्रो नहीं किया तो ये मौसम जो मानसून का समय है बहुत ही खास है। इसको सीड से या कटिंग से अभी प्रोपोगेट कर लीजिए।
दूसरा जो ये प्लांट है, ये तुलसी जी का पौधा है, इसकी पूजा भी की जाती है। तो तुलसी का प्लांट बहुत अच्छा रहता है घर में ग्रो करना। इस तरह से इस प्लांट को आप छोटे से बड़े सभी तरह के गमलों में ग्रो कर सकते हैं। ये मेरा डेढ़ से दो साल पुराना पौधा है और मैंने आठ इंच के गमले में ग्रो किया है। ये देखिए, इसको बहुत घना या बुशी इसने जो आकार है वो डेवलप कर लिया है। इस मौसम में इस प्लांट के ऊपर इस तरह से आपको इसके जो बीज हैं, जो सीड्स हैं, वो भी दिखाई देंगे। और ये जो आप ब्राउन कलर में देख रहे हैं, ये बिल्कुल मैच्योर सीड्स हैं। अगर मेडिसिनल बेनिफिट्स की बात करूँ तो इसकी भी जो लीव्स हैं, स्टेम्स हैं या रूट्स हैं, सभी के अंदर मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ रहती हैं। लेकिन जो इजी वर्क रहता है, जो इजी काम रहता है, वही रहता है डे टू डे लाइफ में आप इसकी पत्तियों को उबाल कर उसके पानी पीजिए या फिर उसका जो चाय है वो बनाकर पीजिए। तो आप बहुत सी जो रूटीन की प्रॉब्लम्स रहती हैं, खांसी, जुकाम, सर्दी, गला दर्द या फिर हाजमे की दिक्कत, तो उन सभी प्रॉब्लम से आप बिल्कुल छुटकारा पा पाएंगे। और भी इस प्लांट के बहुत से मेडिसिनल बेनिफिट्स रहते हैं जो फिर किसी दिन किसी एक पर्टिकुलर वीडियो में शेयर करूंगा। एक से आप इसके कई पौधे ईजिली इस मौसम में इसके सीड से या फिर इसकी कटिंग से आप रेडी कर सकते हैं। बहुत इजी टू ग्रो ये प्लांट रहता है। नंबर तीन पर जो ये पेड़ है दोस्तों मेरा, ये नीम का पेड़ है, नीम का प्लांट है। हालांकि इसके बहुत बड़े बड़े ट्री बनते हैं अगर आप इसको ज़मीन में ग्रो कीजिएगा, लेकिन फिर भी इस पौधे में एक काबिलियत रहती है, इसको आप इजीली गमलों में ग्रो कर सकते हैं और बहुत सुंदर ये बॉन्जाई में भी डेवलप कर जाते हैं। तो इन पौधों के भी बहुत ज़्यादा मेडिसिनल बेनिफिट्स रहते हैं। ये जो आप मेरा प्लांट देख रहे हैं, इसको मैंने कुछ एक साल पहले इसी बरसात के मौसम में नर्सरी से लाकर ग्रो किया था और इसकी ऊपर से हार्ड प्रूनिंग की थी, हार्ड कटिंग की थी। और इस पौधे को मैंने इस तरह से देखिए छोटे से एक बोनसाई पॉट में ग्रो किया है। इस समय पर इसकी ये जो नीचे से जो कह सकता हूँ कि स्टेम्स हैं या रूट्स हैं, वो बहुत अच्छे से डेवलप होना स्टार्ट हो चुकी है। और इसकी कुछ दिन पहले मैंने ऊपर की साइड से ये टिप कटिंग भी की थी। इसके बाद इसकी जो न्यू शूट्स हैं वो निकल कर आई हैं। तो फ्यूचर में ये बहुत सुंदर एक बुशी प्लांट में डेवलप हो जाएगा। सेम टू सेम तुलसी या कड़ी पत्ते की तरह नीम के पौधे में भी बहुत सी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ रहती हैं और इसका भी आप डे टू डे लाइफ में यूज़ कीजिए, आपको जो रिजल्ट है वो बहुत अच्छा मिलता है। दूसरा, ये मौसम परफेक्ट रहता है अगर आप नीम के पेड़ को या तो सीड से या फिर कटिंग से ग्रो करना चाहते हैं। तो कटिंग से अगर आप इनको ग्रो करना चाहते हैं, सबसे बेस्ट टाइम है ये मानसून का समय। इस समय पर इसकी कटिंग्स ईजिली प्रोपोगेट कर जाती हैं। आप सैंडी सॉइल में इनकी कटिंग्स को ग्रो कीजिए।
नंबर चार पर जो ये प्लांट है मेरा, ये कैम्फर या kapoor ka paudha है। इसको कैम्फर बोलते हैं इंग्लिश में, इजीली आपको कैम्फर के नेम से नर्सरीज पर मिल जाएगा। ये एशियन कंट्रीज़ में बहुत ईजिली अवेलेबल रहता है और बहुत हार्डी एक ट्री की वैरायटी है। इसको मोस्टली ज़मीन में ग्रो किया जाता है। हालांकि मैंने इस पौधे को इस तरह से देखिए बॉन्साई पोट में ग्रो किया है। अगर आप इसको ज़मीन में ग्रो करेंगे तो ये बड़े से पेड़ में डेवलप हो जाएगा। इसके अंदर जो खास बात रहती है, एक तो इसमें वायरस, जो वायरल डिसीज़ रहती है उससे लड़ने की शक्ति रहती है। इस पौधे की जो खुशबू रहती है उससे सभी तरह के जो इंसेक्ट हैं या पेस्ट हैं या कोई कीड़े मकोड़े हैं, स्नेक्स हैं, लिजर्ड्स हैं, सभी तरह के जो ये रहते हैं ये सभी दूर रहते हैं। एक जो और बात मैं यहाँ पर स्पेशली मेंशन करना चाहूँगा, जो आप मार्केट से कपूर लेकर आते हैं वो मोस्टली सिंथेटिक बेस्ड रहता है, वो सिंथेटिक कपूर रहता है। अगर आप असली कपूर की तलाश में है तो इस पेड़ से जो असली कपूर है वो तैयार किया जाता है। इसके अंदर एक गोंद टाइप रहता है, निकल कर आता है जब ये पेड़ मैच्योर होता है, बड़ा होता है, तो उस चीज़ से जो कपूर है वो रेडी किया जाता है। नंबर पाँच और लास्ट इस लिस्ट में जो ये प्लांट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ये एलोवेरा का पौधा है। एलोवेरा बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है और हार्डी प्लांट है। इसकी स्टेम्स के अंदर जेल रहता है जो कि बहुत ज़्यादा मेडिसिनल बेनिफिट का रहता है। इस पौधे को आप छोटे से बड़े सभी तरह के गमलों में ईजिली ग्रो कर सकते हैं। और सेमी शेड में ये जो पौधे रहते हैं ये बहुत अच्छे से ग्रोथ भी करते हैं। इनको आप मॉडरेट वाटरिंग कीजिए। अगर आप ज़्यादा पानी देने लगेंगे तो इस तरह से इनके ऊपर जो प्रॉब्लम निकल कर आती है वो फंगस की रहती है। ये मानसून सीज़न में बहुत ज़्यादा कॉमन रहती है, जब ज़्यादा बरसात का पानी इन पौधों को मिलता है तो इस तरह से इनकी स्टेम्स पर ये फंगस दिखाई देता है। इस प्लांट की जो लीव्स में जेल रहता है उसका सेवन करने से सभी तरह की जो पेट से जुड़ी बीमारियां हैं वो दूर रहती हैं। दूसरा, इसके स्किन के ऊपर या हेयर के ऊपर बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहते हैं। इसके जेल को स्किन पर स्किन पर लगाने से सभी तरह की जो स्किन डिसीज़ हैं वो भी कम होने लगती है। इस प्लांट में नीचे से बेस में से जो बेबी प्लांट्स हैं वो निकल कर आते हैं और इनको आप सेपरेट करके एक से कई पौधे इजीली मल्टीप्लाई कर सकते हैं या ग्रो कर सकते हैं। तो बस दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपके पास ये पौधे ऑलरेडी हैं तो आप उनका यूज़ कीजिए डे टू डे लाइफ में, अगर नहीं है तो आप इन प्लांट्स को ग्रो कीजिए। जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.